प्रिशासन द्वारा किसानों की फसल लश्ट किसान नेता और किसान कलेक्टेट में धरने पर बैठे रतलाम जिले के रिवाइन में किसानों की फसले प्रिशासन द्वारा रौनने को लेकर किसान नेता डीपी धाकर कलेक्टेट में धरने पर बैठे थोड़ देर बाद विंद्या किरेंट लिए रतलाम से आमीन हुसान की रिपूर्ट आज चार बजे रियावन गाउं में कई किसान एसे जिनकी फसल लहला रही थी और पक्र तयार थी उस पर रतलाम प्रसासन ने बुल्डोजर चलाया बीज बिगा लसून प्याज और गेहुं पक्र तयार था उसको पूर्ण तर रोन दिया गया है जब हमें इस बात की सुचना मिली हमने ततकाल कलेक्टर साथ से संपर करा उन्होंने पोन ने उठाया जावरा के सम्मानी विदायक जी मीटिंग में थे उनको भी हमने अवगत कराया उन्होंने बोला मैं बात कर रही अन्तोगत्वा इन्होंने एक नहीं सुनी हम सभी किसान लोग याँ पर आकर कलेक्टर साथ से मिलने का प्रियास किया तो बारती जन्ता पार्टी के तीन चार विदायों को के साथ कलेक्टर साथ मीटिंग ले रहे हैं हमारी एक नहीं सुनी गई और उदर फसल को पूर्ण रूप से चोपट कर दिया गया है क्यों कर दिया गया है तैसे के मौन सा क्या कर दिया है महां कौन सा ऐसा एरपोर्ट बन रहा है महां कौन सी ऐसी मल्टी बनाने की बात है हम लोग किसानों के पक्ष में यहां पर बेठे हुए है इनका प्लान है 125 बिगा जमीन को फसल को रोंदना और हम यहां पर बेठे हैं कि अब प्रसासन महां जाकर दिखा है अगर इस तरीके से प्रसासन कारवाई करेगा और हमारे किसानों की फसल बरबाद करेगा तो हम किसानों के पक्ष में यहां बेठे हैं